हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आप एक स्टूडेंट हैं, अपने इस चैनल पे पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस चैनल पर हम अकाउंट्स की कोचिंग प्रोवाइड कराते हैं और आपको गाइडेंस प्रोवाइड कराते हैं। हमारे लिए कॉमर्स के स्टूडेंट बहुत खास है, क्योंकि मैं खुद तेरह साल से कॉमर्स की टीचिंग कर चुका हूँ और मुझे कॉमर्स के स्टूडेंट्स को करियर बनाना बहुत अच्छा लगता है, बहुत गाइड करना बहुत अच्छा लगता है। हमेशा एक कमेंट आ रहा है, बहुत समय से मैं देख रहा हूँ कि B.Com के साथ bank exam की प्रिपरेशंस कैसे करें। सर मुझे बैंक में जाना है, I want to get a job in private bank, in government bank, कैसे करें तैयारी, प्लीज़ सर इसके बारे में बताइए। तो अगर आप भी चाहते हो तैयारी करना, बस मेरी वीडियो को लास्ट तक देखना बिना मिस किए। दोस्तों सबसे पहले आपको बताना चाहता हूँ, B.Com में अगर आप खाली B.Com की पढ़ाई कर रहे हो, कुछ और नहीं कर रहे हो, तो आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हो, क्योंकि B.Com में आपको कुछ ना कुछ एडिशनल करते रहना चाहिए। ये जो ग्रेजुएशन के तीन साल होते हैं, ये मैजिक टाइम होता है आपका, ये आपकी दुनिया बदल सकते हैं। अगर आपने इन सब में देखो, आपने बहुत बच्चे ऐसे देखे होंगे B.Com भी कर चुके हैं, एमकॉम भी कर चुके हैं, उसके बाद भी बेरोजगार हैं। आप पूछते हैं तो कहते हैं यार क्या करें, नौकरी नहीं मिल रही है। अरे नौकरी मिलती नहीं है, नौकरी लेनी पड़ती है अपने टैलेंट के दम पे। और बहुत बच्चे ऐसे हैं जो B.Com पूरा भी नहीं होता, उनकी जॉब लग जाती है, because उनके पास कुछ एडिशनल है। आप B.Com के साथ क्या कर रहे हो, प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना। अगर कुछ नहीं कर रहे हो तो ज़रूर से बताना, क्योंकि आपके लिए फिर ये वीडियो बहुत ज़्यादा खास है। दोस्तों B.Com के साथ आप बैंक की प्रिपरेशन बहुत अच्छे से कर सकते हो। उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, बस याद रखें B.Com के आपके तीन साल हैं। सपोज़ आपने B.Com के आपके तीन साल हैं, फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर और फाइनल ईयर। अब इन तीन साल में आपने कुछ ना कुछ करना है, ये तो बात आपको पता ही है। बैंक में जाने के लिए क्या करें, सबसे पहले प्राइवेट वाले बच्चों को बताते हैं। जो प्राइवेट बैंक में जाना चाहते हैं उनके लिए न, उनके लिए प्राइवेट बैंक में जाना चाहते हैं उनके लिए क्या कुछ हो सकता है। प्राइवेट बैंक में जाने वाले बच्चों के लिए मैं बता दूं, B.Com के बाद या B.Com के साथ एक डिप्लोमा आता है, diploma in banking and finance, या उसे बैंकिंग एंड इंश्योरेंस या बैंकिंग एंड फाइनेंस, एक साल का डिप्लोमा है, उसे ज़रूर कर लें। उसे डिप्लोमा करने के साथ B.Com के साथ भी कर सकते हैं, B.Com के बाद भी हो जाता है। उसे करने के साथ ही आपके किसी प्राइवेट बैंक जैसे आईसीआईसीआई, एचडीएफसी बैंक में जॉब मिल जाती है, या फिर आप डायरेक्ट इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाते रहें। अभी B.Com में आप थोड़ा बहुत टच में रहें, आ, कुछ ट्वेल्थ बाद भी जॉब्स होती हैं, इनकी ऑफिशियल वेबसाइट होती है, जैसे एचडीएफसी की है, आईसीआईसी की है, एक्सिस बैंक की है, येस बैंक की है, ठीक है ना, एयू बैंक की है, उनमें आपकी वैकेंसी निकलती है, उसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी अगर आपको ये कहे मुझे दस हज़ार दे दो मैं जॉब लगवा दूंगा, पाँच हज़ार दे दो, तो ऐसे लोगों से बच के रहना, वो आपका बेवकूफ़ बनाते हैं और कुछ नहीं। मैं बात कर रहा हूँ आज गवर्नमेंट बैंक में जाने वालों की। जो गवर्नमेंट बैंक में जाने वाले हैं उनसे मैं ये कहूँगा कि B.Com फर्स्ट ईयर में वो पढ़ाई के साथ बैंक की तैयारी तो ना करें। अगर आप B.Com फर्स्ट ईयर में अभी आए हो, तो अभी तैयारी मत करो। अभी क्या करो, अभी आप अपनी इंग्लिश अच्छी करो। इंग्लिश मतलब इंग्लिश ग्रामर, इंग्लिश ग्रामर आपकी अच्छी होनी चाहिए और प्लस आप मैथ अच्छा कर सकते हो, लेकिन प्राइमरी लेवल पर ग्रामर अच्छी करो, क्योंकि बहुत बच्चों की इंग्लिश वीक होती है, आपकी गवर्नमेंट एग्जाम में बहुत तवज्जो देते हैं। ग्रामर अच्छी कर सकते हो, कोचिंग लो, ऑनलाइन यूट्यूब से पढ़ो और मैथ्स अपना अच्छा करो, जो अकेडमिक मैथ होता है वो। फिर आप सेकंड ईयर से बैंक प्रिपरेशन स्टार्ट कर देंगे, ठीक है, और फाइनल ईयर में भी बैंक प्रिपरेशन कंटिन्यू रहेगी। और जैसे ही ख़त्म होता है B.Com, क्योंकि बैंक के एग्ज़ाम्स के लिए चाहिए होता है ग्रेजुएशन, आप बैंक का एग्ज़ाम अटैम्प्ट करोगे और जैसे ही आप अटैम्प्ट करोगे आपका फर्स्ट अटैम्प्ट में क्लियर हो जाएगा। अब ये सब कैसे मुमकिन होगा उसके बारे में मैं बात कर लेता हूँ। सबसे पहली बात है, कोई भी जो बुक्स आपको लेनी है वो कौन सी लेनी है। बुक्स में लोग क्या करते हैं, bank exam बुक ले लेते हैं। मार्केट में गए, वहाँ पे कह दिया bank exam बुक दे दो, ठीक है, बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। Bank exam बुक में सारे सब्जेक्ट्सों का मिश्रण होता है, उस बुक से पढ़ा हुआ बच्चा कभी पास नहीं होता। आपको सबसे पहले क्या करना है, बुक के लिए सबसे पहले जो बैंक का आपका एग्ज़ाम है उस एग्ज़ाम में उसका सिलेबस सबसे पहले नोट करें, यूट्यूब से या गूगल से कहीं से भी। उस सिलेबस में कितनी बुक्स आती हैं, मान लो आपकी चार बुक्स आ रही हैं, चार सब्जेक्ट्स आ रहे हैं, तो फोर बुक अलग अलग परचेज़ करें। हिंदी की, इंग्लिश की अलग, जीके की अलग, है ना, करंट अफेयर्स है तो उसकी अलग, मैथ्स की अलग, है ना, ये साइंस वगैरह है तो सबकी अलग अलग बुक आपको लेनी है जाके मार्केट से, तभी आपके अच्छे नंबर आ पाएंगे। दोस्तों सोचिए, जो मार्केट में एक बुक आती है bank exam बुक, इतनी मोटी होती है, उसे सभी पढ़ते हैं तो सभी ना पास हो जाएंगे। आप अलग से क्या तैयारी कर रहे हो? आपको B.Com सेकंड ईयर में ही बुक्स ले लेनी है। और बुक्स कैसे लेनी है, चारों बुक को एक साथ मत परचेज करें, पहले दो बुक लें, जब वो तैयारी हो जाए दो बुक बाद में लें। दो बुक जो लेंगे आप, एक थ्योरी एक न्यूमेरिकल, एक मैथ्स एक कोई और, उसकी प्रिपरेशंस करें, यूट्यूब की हेल्प भी लें, उसे पढ़ें। अगर आप बहुत वीक हैं तो कोचिंग ले सकते हैं। BCom second year is the right time to take a coaching of banking examination, सबसे अच्छा टाइम है। मिड में B.Com की तैयारी भी करते रहें, साथ साथ बैंक की तैयारी भी करते रहें। कोचिंग ज़्यादा लंबी मत लें, अपने ऊपर डिपेंड रहें, कोचिंग वालों पे डिपेंड मत रहें, वरना फेल हो जाओगे। कोचिंग से केवल आपको न्यूमेरिकल क्लियर करा देते हैं, याद करने का ट्रिक बता देते हैं, शॉर्ट ट्रिक्स आपको समझा देते हैं, उससे ज़्यादा और कुछ नहीं होता। तो वो आप अप्लाई करें, फोर बुक्स लें, दो बुक्स पहले लें, उनसे पढ़ें, जब वो हो जाए फिर दूसरी बुक्स लें। और जब आपका फाइनल ईयर आ जाए, फाइनल ईयर भी होने वाला हो, तो एग्ज़ाम्स जब आप अटैम्प्ट करना चाहते हो उससे दो चार छः महीने पहले मार्केट में solved paper, text books, preparations books आती हैं, छोटी पतली पतली, इसमें बैंक्स के पेपर्स होते हैं, पिछले पाँच साल के पेपर, पिछले दस साल के पेपर, अलग अलग बैंक के पेपर, उसमें उनकी तैयारी करें, उनसे आपका रिवीजन होगा और उससे आपका एग्ज़ाम पास आउट होगा। यही ट्रिक होती है, यही तरीका होता है एग्ज़ाम पास आउट करने का।
मैं देखता हूँ कुछ लोग क्या करते हैं, कोचिंग ले लेते हैं, कोचिंग पर डिपेंड रहते हैं, पढ़ाई कुछ खास नहीं करते, मार्केट से बुक ले लेते हैं, उसे रट्टाफिकेशन करते हैं, एग्जाम में उनके नंबर किनारे पे आ जाते हैं। अगर मान लो सौ में से अस्सी पिचासी लाने हैं तो उनके सत्तर साठ ऐसे आ जाएंगे, फिर पछताएंगे यार हुआ नहीं, चलो एक और अटैम्प्ट देता हूँ। और चार चार पाँच पाँच अटैम्प्ट देने के बाद भी जब उनकी जॉब नहीं लगती, फिर वो जाकर एडजस्ट करते हैं किसी प्राइवेट जॉब में। आप ऐसा काम बिल्कुल मत करिए। सबसे पहली बात मैं आपको जो बताना भूल गया, किसी भी एग्ज़ाम्स को देने के लिए जा रहे हो तो पहले एक एग्ज़ाम का टारगेट बनाओ। मैंने देखा है बच्चों को, सर मुझे बैंक में जॉब चाहिए, मैं तैयारी कर रहा हूँ पीओ की भी और क्लर्क की भी, एसओ की भी, और अगर बैंक में ना मिली तो रेलवे की भी तैयारी कर रहा हूँ, रेलवे ना मिली तो एसएससी की भी तैयारी कर रहा हूँ। ऐसे कुछ नहीं होता। एक एग्ज़ाम को टारगेट बना के चलोगे, एग्ज़ाम को टारगेट बना के तैयारी करोगे, उसको अचीव करोगे तो डेफिनेटली होगा। अब आप लेके मल्टीपल को चल रहे हो, सब एग्ज़ाम्स का अपना सिलेबस है, अपना क्राइटेरिया है, कैसे जज करोगे? अगर आप बैंक क्लर्क की तैयारी कर रहे हो तो क्लर्क की ही तैयारी करो, पीओ को भी बीच में ना लाओ। वैसे मैं रिकमेंड करूँगा पीओ की तैयारी करो, उससे क्लर्क भी निकल जाता है। तो ये था, बाकी आपकी कोई भी क्वेरी हो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, कोई बात रह गई हो बतानी तो मैं आपको रिप्लाई दे दूंगा, और अगर इसका सेकंड पार्ट चाहिए तो वही बता देना। बाकी आप सब प्रिपरेशन करिए, आपका ड्रीम है बैंक में जॉब पाना, डेफिनेटली होगा। उसके रिलेशन में मैं आपकी क्या हेल्प कर सकता हूँ, क्योंकि मेरे पास एक्सपीरियंस है सब चीज़ों का। मैं पिछले तेरह साल से Career Guidence प्रोवाइड करा रहा हूँ। अपना जो मेन चैनल है SBJ classes, उस पर तो मैंने चार हज़ार से ज़्यादा वीडियो डाली हुई है करियर के ऊपर। आप बैंक एग्जाम्स के बारे में गूगल पे सर्च भी करोगे ना, मेरी वीडियोज़ आएंगी। लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।